नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपका स्वागत करता हूं अपनी इस वीडियो में। कमेंट्स में, इंस्टाग्राम में, मेल में बहुत जगहों पे एक क्वेरी आ रही है कि सर करंट अफेयर्स के नोट्स कैसे बताएं। अब देखिए, मैं तो सिर्फ जो अपने चैनल में करंट अफेयर्स डालता हूं उसके रिस्पेक्ट में बताऊंगा, बाकी कुछ एक्सटर्नल सोर्सेज हैं तो उसको भी मैं डिस्कस कर लूंगा। जैसे मैं डेली एडिटोरियल्स डालता हूं, डेली न्यूज़ डिस्कशन डालता हूं, फिर विनीत सर आपके लिए रोज डेली क्विज डालते हैं, एमसीक्यू के सवाल डालते हैं। अब इन सोर्सेज से, एडिटोरियल से, जो डेली करंट अफेयर्स आपके सामने मैं अलग से वीडियो लेके आ रहा हूं और जो एमसीक्यू की वीडियो विनीत सर लेके आ रहे हैं, इन तीन से आप अपने लिए मैक्सिमम करंट अफेयर से क्या-क्या निकाल सकते हैं, नोट्स कैसे ले सकते हैं। और यहां पे आप इन चीजों को सिर्फ उस रिस्पेक्ट में नहीं ले सकते हैं कि जो मैं अपने चैनल में डाल रहा हूं, जो आप दूसरे सोर्सेज से पढ़ते हैं, जैसे कि मान लीजिए बहुत सारे लोग इनसाइट से करंट अफेयर्स पढ़ते होंगे, बहुत सारे लोग विजन आई से करंट अफेयर्स पढ़ते होंगे, इस तरीके के करंट अफेयर्स भी अवेलेबल हैं। तो अगर आप वहां से भी पढ़ते हो तो भी मैं आपको ये बताता हूं कि आप करंट अफेयर्स को पढ़ते वक्त एग्जैक्टली नोट्स कैसे बनाओगे। बहुत ही सिंपल अप्रोच है। सिंपल अप्रोच ये है कि कोई भी आपको एग्जैक्टली ये बता नहीं सकता कि आपको करंट अफेयर्स क्या लिखने हैं, ये आपको आइडेंटिफाई करना है इवॉल्विंग पेपर्स के हिसाब से। फॉर एग्जाम्पल, आज मैंने एक एडिटोरियल आपके साथ डिस्कस किया था, नो ग्रेट एस्केप। यहां पे public distribution system of India की बात की जा रही थी और यहां पे देखिए एक डाटा दिया गया है ग्लोबल हंगर इंडेक्स का। इस साल जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है उसने 127 कंट्रीज, 107 कंट्रीज को रैंक किया, जिसमें से इंडिया की जो रैंक है वो है आपकी 94। अब यहां पे दोस्तों आप इस इंफॉर्मेशन को किस तरीके से प्रयोग कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपके सामने, और ये मैं मेंस के पर्सपेक्टिव में बता रहा हूं, Prelims के पर्सपेक्टिव में अलग से आपसे बात करता हूं। मेंस के पर्सपेक्टिव में अब ये एक पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन है। देखिए, एक चीज होती है समझने के लिए और एक चीज होती है नोट्स बनाने के लिए। कोविड नाइनटीन के आने के बाद हमारी न्यूट्रिशनल इंडाइसेस खराब हो रहे हैं, इकोनॉमिक ग्रोथ बहुत सालों की है वो रुक गई, जो कुछ भी हमने पॉवर्टी को रेडिकेट करने के लिए, माल न्यूट्रिशन को रेडिकेट करने के लिए किया वो बेकार हो गया। अब ये बहुत जनरल पॉइंट्स हैं, ये आपके दिमाग में ऑलरेडी हैं अगर आप लगातार मेरा एडिटोरियल या कोई भी और एडिटोरियल सुन रहे हो तो। लेकिन इस तरीके की चीजें कि भाई ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया 107 कंट्रीज में 94 कंट्रीज में है, साउथ एशिया में श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान से भी पीछे है, ब्रिक्स में सबसे पीछे है, कंट्री का स्कोर जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में 27.2 है। अब ये कुछ पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन मैंने आपको बताई, इस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को आप कहां-कहां इस्तेमाल कर सकते हो जरा सोचो। कोविड नाइनटीन के पैंडेमिक के बाद फूड इनसिक्योरिटी इंडिया में किस हद तक बढ़ रही है। इनफैक्ट कोविड नाइनटीन से रिलेटेड आपसे अगर यह भी पूछ दिया जाता है कि कोविड नाइनटीन से इकोनॉमी के सामने क्या चैलेंजेस आए हैं, तो आप इस इंफॉर्मेशन को कोट कर सकते हो।
तो नोट्स में आप उस इंफॉर्मेशन को कोट करिए जो बहुत ही ज्यादा यूनिक है, जो आपको नॉर्मल कोर्स में याद नहीं रहेगी। क्योंकि जनरल कोर्सेज में देखिए जो जनरल इंफॉर्मेशन होती है, जैसे कि मैंने बताया कि कोविड नाइनटीन के चलते इकोनॉमिक ग्रोथ रुक गई, तो हमारे पास फूड इनइक्वालिटी को बढ़ाने के लिए वेज नहीं है, ये जनरल इंफॉर्मेशन है, ये आपको याद है। लेकिन स्पेसिफिक स्टैटिस्टिक्स कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में हम यहां पे स्टैंड करते हैं। अब कुछ दिन पहले ही मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसकी एक वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक करके एक रिपोर्ट आती है। इस वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट का जो टाइटल है इस बार का वो है लॉन्ग एंड डिफिकल्ट एसेंट। तो भाई इस साल की वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक जो रिपोर्ट है आईएमएफ की, अभी पहले एक बार एक क्वेश्चन पूछा गया Prelims में कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक कौन निकालता है, तो ये तो अब हलवा सवाल हो गया, ये तो आप पूछेगा नहीं यूपीएससी, यूपीएससी के तो सवालों का लेवल आपको इस बार के Prelims देख के पता चल रहा होगा। तो इस बार की जो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक नाम की जो रिपोर्ट आई, इसका टाइटल क्या है, तो टाइटल है लॉन्ग एंड डिफिकल्ट एसेंट। तो ये इंफॉर्मेशन आपके लिए Prelims के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो सकती है। सिमिलरली इस वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक ने यह बताया कि जो ग्लोबल इकोनॉमी है ये 4.4% से श्रिंक हो रही है, जो इंडिया की इकोनॉमी है वो लगभग 10% से श्रिंक हो रही है, अगले साल इंडिया की इकोनॉमी लगभग 8% से बढ़ेगी। तो इस तरीके के स्टैटिस्टिक्स मैं डेली एडुटेरस में बहुत सारे देता हूं आपको। आपका काम यह है इस टाइप की जो स्टैटिस्टिक्स है इसको आप अपने नोट्स में इनकॉर्पोरेट करते जाओ। और मैं आपको दोस्तों एक बात बताऊंगा, देखिए बहुत सिंपल चीज है, आप अपनी प्रिपरेशन के दौरान Prelims के लिए तो पढ़ ही रहे हो, स्टैटिक पढ़ ही रहे हो। बहुत सारे लोग एक बहुत बड़ी गलती करते हैं अपनी प्रिपरेशन के दौरान कि वो शुरुआत में कभी भी आंसर लिखने की कोशिश नहीं करते हैं। मैं आपसे कहूंगा कि ये कभी मत करना, आप अच्छा आंसर लिखो चाहे आप घटिया आंसर लिखो, आप आंसर लिखो। मैं बताता हूं क्यों। और अलग से क्वेश्चन ढूंढने की जरूरत नहीं है, जो इस साल UPSC Mains के सवाल आएंगे, जो पिछले साल UPSC Mains के सवाल आए तो उस पर लिखो, बिल्कुल ब्लाइंड लिखो, कोई जरूरत नहीं कुछ पढ़ने की, जो मन में आए लिखते चले जाओ। क्योंकि जब आप एक्चुअली एक आंसर को लिखोगे ना, तब आपको समझ में आएगा कि मैं कहां पे वीक हूं, खुद ही आपको समझ में आएगा। आप कितनी भी बड़ी कोचिंग ज्वाइन कर लो, ठीक है ना, कोई भी आपके आंसर्स को पर्सनली रिव्यू नहीं करेगा। ज्यादातर कोचिंग्स में क्या होता है कि आप अपनी आंसर शीट लिख के ऑनलाइन उसको सबमिट कर दोगे और वो आपको लिख के बता देंगे कि आप आंसर्स में ये ये पॉइंट्स को इनकॉर्पोरेट कर सकते थे, और वो बताना कोई रॉकेट साइंस नहीं है, वो आपको भी पता है। आपको चाहिए ये कि जिस कॉम्प्रिहेंशन के साथ आपने आंसर लिखा, जो फ्लो चार्ट बनाया, क्या वो वहां पे कंटेक्सचुअल था, क्या यहां पे हायरार्की को कुछ ऊपर नीचे किया जा सकता था, ये आपको कोई भी आंसर चेकिंग में नहीं बताएगा, ये आपको खुद आइडेंटिफाई करना है। आंसर राइटिंग अगर आप शुरू कर दोगे अपने प्रिपरेशन के शुरुआत में, अपने प्रिपरेशन के एक दो मंथ डाउन द लाइन आप आंसर्स लिखो, ज्यादा नहीं, दो क्वेश्चंस को ब्लाइंडली उठाओ, 20 मिनट का टाइम लिमिट सेट करो, स्टॉप वॉच पर आंसर लिख डालो।
जब ये प्रैक्टिस आप संडे संडे पे लागू कर लोगे तो over a period of time, यानी आपकी प्रिपरेशन शुरू करने से 6 से 8 महीने में, अगर आप मान लीजिए एक साल से प्रिपरेशन कर भी रहे हो और मान लीजिए आपकी प्रिपरेशन प्रॉपर प्रिपरेशन ट्रैक पे नहीं जा रही है, बट आपको अच्छा खासा आइडिया लग चुका होगा, तो न्यू कमर्स के लिए ये चीज है स्पेशली, जो थोड़े पुराने हो गए उसको ये बात पता होगी, जो न्यू कमर्स हैं, जो एकदम तैयारी शुरू किए 2-3 महीने हुए फ्रेश हैं, अगले साल का एग्जाम दे रहे हैं, वो 2-3 महीने नोट्स बनाने पे जाए ही ना। <clears throat> इस 2-3 महीने में वो, वो 20-25 आंसर्स लिखें पुराने UPSC Mains के, कम से कम पुराने UPSC Mains के क्वेश्चंस को देखें और वो प्रेजेंट के एडिटोरियल के डाटा को निकाल के उन क्वेश्चंस के आंसर को अटेम्प्ट करने की कोशिश करें। देखें कि क्या इस आंसर में कोई एक ऐसा फैसेट होता है जिसको मैं घुसेड़ सकता हूं। भाई यूपीएससी के जो सवाल होते हैं ना, उसमें आपको अपने आंसर्स को ब्रॉड रखना है, जितने अलग-अलग डाटा बेसिस को आप कोट कर सको उतना अच्छा है। तो इंडिया के हेल्थ फील्ड को इंप्रूव करने के लिए सिर्फ कोविड नाइनटीन की हेल्थ प्रॉब्लम्स नहीं, ट्यूबरक्लोसिस में हमने क्या किया, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज में हमने क्या किया, इन सब चीजों से रिलेटेड डाटा भी अगर आप कोट कर दोगे ना, आपको कुछ एक्स्ट्रा नंबर ही मिलेंगे। और उस सब के लिए आपके पास फाइन वन लाइनर नोट्स होने चाहिए जो कि आप 7 से 8 महीने के पीरियड में तैयार करोगे। और ये नोट्स किस तरीके से बनाने हैं ये आपको तब पता होगा जब आप उस नोट्स को, इस इंफॉर्मेशन को किस तरीके से एग्जाम में यूज करोगे और आपको किस तरीके से ये इंफॉर्मेशन इस्तेमाल करनी है एग्जाम में, ये आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस खुद करके जानोगे, आपको कोई भी नहीं बता सकता। जो भी आपको कह रहा है कि हम आपको बता सकते हैं वो झूठ बोल रहा है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आज के ही करंट अफेयर्स में मैंने ये न्यूज कवर की है, India passed Covid peak says department of science and technology panel. अब यहां पे दो इंफॉर्मेशन आपको काम की निकल रही है। अगस्त में एक Indian council of medical research का सेरो सर्वे हुआ था जिसने बोला था 7% of the adult population has been exposed to virus. तो अगर 130 करोड़ की पॉपुलेशन है तो 91 लाख लोग ऑलमोस्ट इस वायरस के टच में आ चुके हैं, ऐसा बोला जा रहा है। वहीं पे department of science and technology का एक 7 मेंबर का एक्सपर्ट पैनल है, वो ये बोल रहा है कि सितंबर में कोविड नाइनटीन पीक हो चुका है। अब यहां पे दो बहुत कॉन्ट्रडिक्टिंग स्टेटमेंट्स दिख रहे हैं। एक तरफ सेरो सर्वे जो आईसीएमआर की आई थी, तब यह बोला गया था कि 7% of the adult population expose हो चुका है और अभी भी हम पीक पे नहीं पहुंचे हैं, अभी भी हम हर्ड इम्यूनिटी में नहीं पहुंचे हैं, क्योंकि बड़ी-बड़ी साइंटिफिक सर्वेज ये बोल चुकी हैं कि हर्ड इम्यूनिटी होती है जब 60 to 70% of the population infect हो जाए, और आईसीएमआर का अगस्त सर्वे बोल रहा है कि 7% ऑफ द पॉपुलेशन इफेक्ट हुई है। तो अगस्त से सितंबर में कोविड पीक कर गया क्या? ऑब्वियसली बात है, दो बहुत कॉन्ट्राडिक्टिंग इंफॉर्मेशन है। अब दो इंफॉर्मेशन ये आईसीएमआर की सर्वे अगस्त में बोल रही है कि 7% पॉपुलेशन इन्फेक्टेड है, और दूसरी information department of science and technology का एक्सपर्ट पैनल ये बोल रहा है कि कोविड नाइनटीन सितंबर में पीक कर गया। इन दोनों इंफॉर्मेशन को आप बहुत जबरदस्त तरीके से अलग-अलग सवालों में कोट कर सकते हो। कैसे कोट करना है ये आप तभी जान पाओगे जब आप सवालों के जवाब लिखोगे, नहीं तो आप नहीं जान पाओगे। बहुत सिंपल चीज है, कोई भी आपको नहीं बता सकता, कोई भी टीचर जो बोल रहा है झूठ बोल रहा है। इसीलिए मैं अलग से कभी भी आपको नोट्स बनाने का ज्ञान नहीं बांटता हूं।
बार बार पिछली बार भी जो मैंने नोट्स बनाने की वीडियो थी उसमें मैंने यही बताया था, फिर से मैं आपको यही बता रहा हूँ। मेंस की प्रिपरेशन के लिए और इवन Prelims, अच्छा Prelims में दोस्तों जो करंट के सवाल आते हैं वहाँ पे कभी-कभी फैक्चुअल इंफॉर्मेशन आपके काम आ जाती है। जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया कि आईएमएफ की जो रिपोर्ट आई है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक की, इसका टाइटल क्या है, ये किसी Prelims के सवाल में हो सकता है। हालाँकि एक आसान सवाल होगा, कोई बहुत मुश्किल सवाल नहीं होगा। तो करंट की जो Prelims की इंफॉर्मेशन है वो फैक्चुअल हो सकती है। करंट में Prelims में अगर एनालिटिकल सवाल आता है तो थोड़ा आप अपना दिमाग लगा के ऑप्शन एलिमिनेशन करके सॉल्व कर सकते हो, लेकिन फैक्चुअल चीज आई तो आपको पता होनी चाहिए। अगर आप मेंस की प्रिपरेशन ढंग से कर रहे हो तो Prelims की फैक्चुअल चीजों की प्रिपरेशन ऑटोमेटिकली आपकी हो जाएगी। तो एकदम शुरुआत करते ही नहीं, बट हाँ शुरुआत से तीन से चार महीने बीतने के बाद आपको कहीं ना कहीं मेंस की प्रिपरेशन में घुसना पड़ेगा और बहुत डिटेल नहीं, आपको चीजों की एनालिसिस करनी है और दो तीन आंसर जब भी आपको समय मिले हफ्ते में एक बार या दो बार बैठ के लिख लेने हैं, जिससे आप क्या एक सुकून, मतलब एक पुश बनेगा। बहुत सारे लोग आप में से ऐसे होंगे जिन्होंने कभी भी मेंस का आंसर लिखने की कोशिश नहीं की गई होगी, की होगी, या कुछ ऐसे होंगे जिन्होंने एक आंसर लिखे, दो आंसर लिखे, पाँच आंसर लिखे, फिर लिखना बंद कर दिया। ये गलत अप्रोच है। पाँच के बाद भी लिखते रहो, अरे लिखते जाओ भाई, आपको तो लिखने की बहुत प्रैक्टिस करनी है। एक दो तीन चार पाँच के बाद ये मत सोचो कि रिव्यू कौन करेगा, आप खुद ही रिव्यू करो अपने आंसरों को। That's the best approach. एक बार आपने आंसर लिखा, उसका देखो, इंटरनेट पे सर्च मारो उस टॉपिक से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन में पूछा गया है उससे इंटरनेट में सर्च मारो, इंफॉर्मेशन को निकालो, देखो तुमने क्या छोड़ दिया, तुमने क्या नहीं लिखा। खुद सेल्फ एनालिसिस करो। यूपीएससी का सारी यही है। लेकिन इस पॉइंट से कोई चीज बेची नहीं जा सकती, क्योंकि जो मोडस ऑपरेंडी होती है कोर्सेज को बेचने की, वो ये होती है कि हम आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे और हम आपको बताएँगे आपको क्या लिखना है। कोई नहीं बता सकता। अगर बताने वालों के अंदर इतनी काबिलियत होती ना तो मैं भी आईएएस बन के बैठा होता। This is reality, ठीक है। जो भी आईएएस बना है वो कोई छोड़ के पढ़ा नहीं रहा है, एक दो लोग हैं लेकिन उनका भी नाम खराबी हो रहा है मार्केट में, वो चलिए ठीक, एक अलग बात है। कुछ और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, मेरे चैनल के अगर आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाते हो तो वहाँ पे इश्यूज इन न्यूज करके एक प्लेलिस्ट है। इस इश्यूज इन न्यूज में मैं वो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स कवर करता हूँ जो इंडियन एक्सप्रेस के छूट जाते हैं। देखिए द हिंदू का तो एडिटोरियल मैं रोज आपको कराता ही हूँ, ऑलमोस्ट सारे आर्टिकल्स मैं कराता हूँ, जो काम के नहीं है वो मैं स्किप करता हूँ। कभी कभार एक दो दिन अगर लेट हो जाए तो एक दो आर्टिकल स्किप करता हूँ, नहीं तो मैं ऑलमोस्ट सारे आर्टिकल द हिंदू के कवर करता हूँ। इंडियन एक्सप्रेस के या बाकी सोर्सेज के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जहाँ पे आपके लिए इंफॉर्मेशन निकल सकती है। जैसे कि पहला ये जो आपको वीडियो दिख रही है, हाउ गूगल, फेसबुक, अमेजॉन और Apple are dominating mobilising the global online market place. Recently मैंने साइंस एंड टेक की सीरीज में डाटा साइंस से रिलेटेड एक वीडियो बनाई थी।
रिसेंटली सीएम जगन मोहन रेड्डी और हाई कोर्ट ऑफ आंध्र प्रदेश के बीच में क्या लड़ाई हो रही है, टीआरपी स्कैम क्या है, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम क्या है, कैनॉन प्रोटेस्ट जो यूएस में हो रहे हैं, ये सब चीजों पे रिसेंटली मैंने वीडियो बना रखी है। ये जो इश्यूज इन न्यूज है ना, इसके ऊपर मैं रेगुलरली वीडियो बना रहा हूँ और इस पे मैं अपनी वीडियो को बनाने की जो स्पीड है ना वो तेज कर रहा हूँ। ये सारे टॉपिक्स आपके UPSC Mains के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। एक ये बायोग्राफी ऑफ एपीजे अब्दुल कलाम को छोड़ दीजिए, क्योंकि इससे डायरेक्टली यूपीएससी में कुछ नहीं निकलेगा, बट फिर भी ठीक है, चलिए एक दो बायोग्राफी तो आप आराम से स्किप कर सकते हो। बट जितनी भी चीजें आपको इंपॉर्टेंट नजर आ रही हैं वो सब आपके यूपीएससी के मेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। इन सारी वीडियोस में कुछ आपको ऐसे पॉइंट्स मिल जाएंगे जो कि आपको मेंस में तो स्पेसिफिकली मदद करेंगे और Prelims के भी बहुत से फैक्ट्स निकलेंगे। Prelims का पेपर यूपीएससी में फैक्चुअल प्लस एनालिटिकल होता है। अभी फैक्चुअल तो आपको फैक्ट इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए और एनालिटिकल में आप एमसीक्यूज में अपना दिमाग लगा के चीजों को एलिमिनेट कर सकते हो। एनालिटिकल स्किल आपकी तभी अच्छी होगी जब जितनी ज्यादा आप एनालिसिस के साथ चीजों को देखोगे, और मैं इन वीडियोस में बहुत एनालिसिस के साथ ही आपके सामने चीजों को लाने की कोशिश करता हूं। तो बस मेरा यही कहना है दोस्तों, अब तक शायद आप में से बहुत सारे लोगों को समझ ही आ गया होगा कि मैं एक्चुअली में कहने की कोशिश क्या कर रहा हूं। कहने की कोशिश यह है कि अपनी प्रिपरेशन की शुरुआत में नोट्स की तरफ मत मांगे। तीन से चार महीने down the line of your preparation, और अभी भी अगर आप अगले साल का एग्जाम दे रहे हो तो दो तीन महीने के लिए तो आप इस प्रोसेस को अफोर्ड कर ही सकते हो। दो तीन महीने जो भी आप रेगुलरली पढ़ रहे हो उसको पढ़ो। साथ साथ हर महीने अगर आप 2021 का एग्जाम दे रहे हो, कम से कम हर महीने आप सात से आठ या दस आंसर्स की राइटिंग अटेम्प्ट करो। एक बार में दो आंसर्स ही कर सकते हो, तो हफ्ते में एक साथ, मतलब एक महीने में आपको पांच बार ऐसा निकालना पड़ेगा जो बीस-बीस मिनट के लिए बैठना पड़ेगा और आंसर्स लिखना पड़ेगा। इससे एक्चुअली में आपको यह मालूम पड़ जाएगा आपको क्या लिखना है और क्या नहीं लिखना है। मैं आपको पीपीटीज प्रोवाइड करता ही रहता हूं एडिटोरियल की, उसमें स्टैटिस्टिक्स लिखे ही हैं, इश्यूज एंड न्यूज की वीडियोस आपके लिए अवेलेबल हैं ही। कभी भी आप इन वीडियोस पे वापस आके इनको देख के फास्ट फॉरवर्ड करके अपने नोट्स के वो स्टैटिस्टिक्स इनकॉर्पोरेट कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। बट ब्लाइंडली नोट मत बनाओ। आपको जब पता ही नहीं है कि आपको क्या लिखना है एग्जाम में, तब नोट मत बनाओ, फंस जाओगे, कोई फायदा नहीं होगा। पहले समझो कि एग्जाम में लिखना क्या है, आंसर्स में लिखना क्या है, और उसके हिसाब से अपने नोट्स बनाओ। और ये आपको खुद समझना है। जो भी एग्जाम्स क्वालिफाई कर रहे हैं उनको किसी ने बैठाल के नहीं समझाया है, उन्होंने खुद एग्जाम को समझा है। तो प्रैक्टिकली स्पीकिंग अगर आपको एग्जाम क्वालिफाई करना है तो खुद समझना पड़ेगा। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को खत्म करता हूं दोस्तों। Thank you for watching. जो भी मेरी एडिटोरियल की पीपीटीज है वो आपको काफी मदद करेंगे, नो डाउट इन that. जो भी मेरे डेली करंट अफेयर्स के डिस्कशन है वो भी आपको मदद करेंगे। उनकी पीपीटी की पीडीएफ भी मैं आपको रेगुलरली प्रोवाइड कर देता हूँ, वो टेलीग्राम चैनल पर पड़ी है, वो पड़ी रहेंगे, आप हमेशा उनको यूज कर सकते हो। So thank you for watching friends, have a great day, good bye.